नमस्कार दोस्तों, हम आप लोगों के लिए लेके आ रहे हैं free DPP Course. जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपके लिए 1 अगस्त से हमारा DPP course, free DPP course launch हो रहा है और ये free DPP Course आपके संस्कृत विभाग के एग्जाम यानी दिसंबर तक ये DPP Course आपका कंटिन्यू रहेगा, लगातार चलेगा और प्रतिदिन चलेगा। क्या है DPP Course और उसमें क्या-क्या होने वाला है, ये सारी डिटेल मैं आज के वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो ध्यान से सुनिएगा, हर बात को समझिएगा कि ये कोर्स आपके लिए किस तरीके से फायदा पहुंचाएगा और ये बेमिसाल है, आपको बहुत फायदा पहुंचाएगा। अगर आप इस कोर्स में लगातार बने रहे, कंटिन्यू उसमें लगातार रहे, तो आपको संस्कृत विभाग वाली इस भर्ती, आगामी भर्ती में आपको बहुत ज़बरदस्त फर्क जो है वो देखने को मिलेगा। तो क्या है DPP Course? जैसा कि मैं नॉर्मली देखता हूँ, जब स्टूडेंट तैयारी करता है, जिन क्वेश्चनों पे वो तैयारी करता है उन क्वेश्चनों में आप लोगों ने भी महसूस किया होगा कि क्वेश्चन या तो एग्जाम के लेवल से बहुत नीचे चलते हैं, जिससे आपको बिना मतलब का झूठा कॉन्फिडेंस आ रहा होता है, या फिर क्वेश्चनों का लेवल आईआईटी जेई का या आईआईटी जेएम लेवल का जो है उस लेवल के आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं, या सीएसआईआर नेट लेवल के क्वेश्चन मिल रहे हैं यूजी और पीजी में, जिनका आपके एग्जाम से कोई लेना देना ही नहीं है, किसी प्रकार से उनका सवाल परीक्षा में नहीं आएगा। तो दोनों ही केस में या तो आप एकदम सरल सवाल निकाल रहे हैं जिससे समय आपका बर्बाद हो रहा है, या आप ऐसे क्वेश्चन निकाल रहे हैं जो आपके कंपटीशन से बहुत ऊपर है, जिनका आपके कंपटीशन से कोई वास्ता नहीं है। दोनों ही केस में आपका समय बहुत ज़्यादा बर्बाद हो रहा है और आपको सही से पता भी नहीं चल पा रहा कि आपकी तैयारी सही से हो रही है या नहीं हो रही है, या एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तैयारी हो रही है या नहीं हो रही है, क्योंकि आपको तो exam second grade first grade देना है, तो सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन ही होने चाहिए। तो ये जो गैप है ये लगातार है। आप बहुत सारे क्वेश्चनों को देखेंगे, उनका लेवल आईआईटी जेई का दिया हुआ है, वो भी एडवांस लेवल तक के क्वेश्चन डले पड़े हैं, जिनके आसपास भी हमारी परीक्षा का पेपर नहीं आता, ना आईआईटी जेएम के लेवल का आता है, ना सीएसआईआर नेट के लेवल का आता है। तो उन क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करना समय की बर्बादी नहीं है तो और क्या है। दूसरा, इन सवालों को न निकालने की वजह से, न निकाल पाने की वजह से हमारा जो कॉन्फिडेंस लूज होता है वो अलग, हम जो विश्वास खोते हैं वो अलग, या तो कहीं झूठा विश्वास पनप रहा है या फिर विश्वास खो रहे हैं, दोनों ही केस में आप गलत हो रहे हैं। तो एक बेहतर है कि एक सही क्वेश्चनों का सेट तैयार किया जाए, सही क्वेश्चनों का एक DPP Course तैयार किया जाए, जो कि हमारी तरफ से आपको दिया जा रहा है बिल्कुल फ्री। इसमें क्या होगा, इसमें आपको हर टॉपिक के क्वेश्चन दिए जाएंगे, हर टॉपिक के क्वेश्चन दिए जाएंगे, जितना भी हमारा सिलेबस है पूरे सिलेबस का कोर्स आपको दिया जाएगा। तो इसमें हम डेली आपको एक प्रैक्टिस शीट देंगे डेली, और आपको पहले से ही टॉपिक बता देंगे कि इस टॉपिक की प्रैक्टिस शीट आपको मिलने वाली है। प्रतिदिन आपको एक प्रैक्टिस शीट मिलेगी। जो टॉपिक बड़े हैं उनकी ज़्यादा प्रैक्टिस शीट मिलेंगी, लेकिन डेली आपको एक डीपीपी सेट दिया जाएगा 10 क्वेश्चनों का। इस 10 क्वेश्चन को इस तरीके से बनाया गया है जो एग्जाम के आधार पर है कि एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उस आधार पे 10 क्वेश्चन का एक सेट मिलेगा। अच्छा, क्वेश्चनों का जो सेट मिलेगा वो ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे, आपको सॉल्यूशन भी दिए जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा इस तरीके से दिए जाएंगे ताकि आप लोग कम से कम क्वेश्चनों की प्रैक्टिस जरूर करें। तो आपको प्रतिदिन सुबह सात बजे हम एक डीपीपी देंगे जिसमें क्वेश्चंस होंगे, दस क्वेश्चन। आप पूरे दिन प्रैक्टिस करिए और रात को या शाम को सात बजे आठ बजे के आसपास हम उसकी सॉल्यूशन शीट भी साथ में अपलोड कर देंगे, ताकि अब आप लोगों से अगर कोई क्वेश्चन नहीं सॉल्व हुआ है, क्वेश्चन आप नहीं सॉल्व कर पाए हैं, तो आप सॉल्यूशन देख के उसको सॉल्व कर सकें। तो इस तरीके से आपको पूरा एक दिन मिल जाएगा क्वेश्चन को सॉल्व करने और डिस्कस करने में। आप अपने दोस्तों के साथ उसको डिस्कस कर सकते हैं, उस पर चर्चा कर सकते हैं, उसको सॉल्व करने का कई बार प्रयास कर सकते हैं। अब सॉल्यूशन को साथ में दिया भी जा सकता था, लेकिन एक थोड़ा डाउट ये रहता है कि अगर सॉल्यूशन हम साथ में देंगे तो बच्चा क्वेश्चन निकालने के लिए वो ईमानदार मेहनत नहीं करेगा। कहीं ना कहीं जब सॉल्यूशन पास में होते हैं तो क्वेश्चन पे मन नहीं लगता, ये लगता है कि सीधा सॉल्यूशन देख लें और फटाफट सॉल्यूशन की तरफ भागता है। इससे क्या होगा कि मेहनत बेकार चली जाएगी, आपकी भी और हमारी भी, और हम ऐसा नहीं चाहते। इसलिए हम चाहते हैं कि थोड़ा सा गैप रहे क्वेश्चंस और सॉल्यूशन के बीच में, कम से कम एटलीस्ट बारह घंटे का गैप तो मेंटेन करें, ताकि आप लोग क्वेश्चनों पे एक ईमानदार प्रयास जरूर करें। और फिर सॉल्यूशन आपके पास होंगे, आप अपने सॉल्यूशन देख के चेक कर सकते हैं कि कहीं कोई गलती तो नहीं हुई या कोई चीज़ क्वेश्चन नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, तो आप इसको देख के करेक्ट कर सकते हैं। और ये जो चीज़ें हैं ये आपको हमारे Telegram Channel पे और बाकी और माध्यम जो है मैं भी आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पर आपको ये चीज़ें मिल सकती है और कैसे कैसे होगा। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे पूरा चैनल चलेगा, किस तरीके से डीपीपी चलेगी, और जो बड़े टॉपिक है उनकी ज़्यादा डीपीपी आएगी और जो छोटे टॉपिक है उनकी कम डीपीपी आएगी, लेकिन डीपीपी आपकी लगातार चलती रहेगी, लगातार। आइए बात करते हैं इस पर। अभी आप देख सकते हैं ये हमारा पूरा टाइम टेबल रहेगा, ये लगातार है, इसको देख सकते हैं। इसमें आपके सामने लिखा हुआ है, सबसे पहले ग्रुप थ्योरी शुरू होगी, ग्रुप थ्योरी की चार डीपीपी आएंगी, उसके बाद न्यूमेरिकल एनालिसिस मतलब संख्यात्मक विश्लेषण, इसकी चार डीपीपी आएगी, स्तंभकारी प्राविधियां ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक, इसकी चार आएंगी, फिर अवकल समीकरण डिफरेंशियल इक्वेशन की चार आएंगी, और ये लगातार चलते रहेंगे। और आप देख सकते हैं कि टोटल पूरा कोर्स है इसके अंदर, पूरा DPP Course है। इवन टेंथ तक के जो टॉपिक है वो भी कवर है, साथ फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोनों के लिए है, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के टॉपिक भी हैं। आपको ये जो ब्लू कलर में नजर आ रहे हैं ये सारे पीजी के टॉपिक हैं, तो पीजी के, यूजी के दोनों के लिए फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोनों को ही कवर किया जाएगा। ऐसा नहीं कि केवल सेकंड ग्रेड को, फर्स्ट ग्रेड को भी कवर किया जाएगा, ताकि किसी भी बच्चे जो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहा है उन्हें भी पीजी के टॉपिक भी मिल सके कि पीजी में कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो ये लगातार चलेगा कंटिन्यू, और लगभग ये चार महीने का टोटल प्रोग्राम रहेगा। तो चार महीने तक सारी डीपीपी आ जाएंगी, सारे टॉपिकों से जितना भी आपका सिलेबस है पूरा सिलेबस आपका कवर हो जाएगा, और आपको एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे कि कैसे क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं और किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, और आपको आपकी तैयारी वैसी है या नहीं है, नहीं है तो अपने आप को सुधार करिए और बेहतर बनाइए। तो ये आपका टोटल रहेगा। चलिए मैं आपको डीपीपी भी दिखा देता हूँ कि डीपीपी कैसी होगी। जो डीपीपी होगी वो इस तरीके से होगी। सबसे पहले डीपीपी जो होगी वो ग्रुप थ्योरी होगी, चार लगातार, यानी एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख और चार तारीख तक लगातार चार दिन ग्रुप थ्योरी चलेगी। ये रही ग्रुप थ्योरी, ये पहली डीपीपी आएगी ग्रुप थ्योरी की। इस तरीके से आपको क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन के नीचे सॉल्यूशन होंगे, लेकिन शुरुआत में पहले आपको हम सबसे पहले हम आपको क्वेश्चन वाली जो शीट है वो देंगे सुबह, और रात को जो है ये आपको क्वेश्चन विद सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएगा। चिंता ना करिएगा, सॉल्यूशन आप तक पहुंचेगा और पहुंचाना ही हमारा मकसद है, लेकिन थोड़ा सा गैप चाहते हैं, थोड़ा सा गैप चाहते हैं ताकि एक ईमानदार प्रयास आपकी तरफ से किया जाए, क्वेश्चनों को सॉल्व किया जाए। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन विद सॉल्यूशन आपको ये डीपीपी मिलती जाएगी हर टॉपिक की, सभी टॉपिक की। यहाँ पे याद रखिएगा सभी टॉपिक की, ऐसा नहीं है कि कोई एक टॉपिक या दो टॉपिक की है, नहीं, सारे टॉपिक की मिलेगी लगातार कंटिन्यू। ये चार महीने चलेगा कोर्स और चार महीने आप लगातार हमसे जुड़े रहिए और ये चीज़ आप तक पहुँचती रहेगी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको ये डीपीपी आप तक पहुंचेगी। अब बात करते हैं कि डीपीपी आप तक कैसे पहुंचेगी। देखिए डीपीपी के दो माध्यम हैं आप तक पहुंचने के। एक तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए, जो हमारा Telegram Channel है वो ज्वाइन कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पे क्लिक करिए, आप हमारे Telegram Channel पे आ जाएंगे। और हमारे Telegram Channel पे आ जाइए, वहाँ पे सुबह सुबह आपको डीपीपी मिल जाएगी। सुबह के टाइम, सुबह सात बजे आठ बजे के आसपास हम डीपीपी अपलोड कर देंगे, क्वेश्चनों वाली डीपीपी और सॉल्यूशन वाली डीपीपी रात को अपलोड कर देंगे बारह घंटे के गैप से, ताकि आपको दोनों चीज़ें आप तक पहुंच जाए। तो ये वहाँ पे आप कंटिन्यू हमसे जुड़े रहिए, आपको डीपीपी डेली मिलती रहेगी लगातार चार महीने कंटिन्यू, जब तक सारे टॉपिक पूरे नहीं हो जाते। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो ये हमारे नंबर दिए गए हैं, हेल्पलाइन नंबर, आप इन पे कॉल करके जान सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करने में दिक्कत आ रही है, किसी प्रकार की भी परेशानी आ रही है, आप इन नंबरों पे कॉल करके अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं और हम उसको सॉल्व करने की आपकी मदद करेंगे। एक तरीका तो आपका ये रहेगा। अच्छा, एक और है, हमारे दो Telegram Channel है। एक Telegram Channel है जिसमें हम लगातार डीपीपी डालते रहेंगे। एक चैनल है हमारा डाउट का, जिसमें आप ओपन चैनल है वो, जहाँ पे आप अपने डाउट डिस्कस कर सकते हैं। आपको कोई सवाल नहीं समझ में आया, कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, तो वहाँ पे आप बाकी स्टूडेंट्स के साथ और हमारे साथ डाउट शेयर कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। तो दूसरा Telegram Channel है, जब आप आएंगे तो आपको पता लग जाएगा। वहाँ दूसरा Telegram Channel जो ओपन चैनल है, आप उसको ज्वाइन करके वहाँ पे भी डिस्कशन कर सकते हैं। एक क्लोज चैनल है, एक प्राइवेट चैनल है, जिसमें हम जो हमारी जो चीज़ें होती है, जो हमारी जानकारियाँ होती है हमारे कोर्स से रिलेटेड या हमारे कंटेंट से रिलेटेड, वो हम शेयर करने के लिए एक प्राइवेट ग्रुप है और एक ओपन ग्रुप है जिसमें आप लोग डिस्कस कर पाते हैं। तो दोनों प्रकार के ग्रुप हमारे पास है। आप उनमें से पहले ये वाला ग्रुप ज्वाइन कर ले, फिर दूसरा ग्रुप का लिंक आपको वहीं मिल जाएगा। तो एक चीज़ आपकी ये होगी, एक तरीका ये है। सेकंड तरीका, दूसरा तरीका है कि आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए। हमने कोशिश की है, क्योंकि हमें यह लगता है कि चार महीने बहुत लंबे पीरियड होते हैं। बहुत लंबा पीरियड होने की वजह से बच्चा क्या होता है कि डेली आने वाली डीपीपी प्लस उसके सॉल्यूशन को एक जगह इकट्ठा करके वो नहीं रख पाएगा। कभी डी, कोई डीपीपी गायब हो जाएगी, कोई डीपीपी कहीं चली जाएगी, कोई मोबाइल में कहीं सेव हो जाएगी, कई बार मोबाइल चेंज हो जाता है बीच में, तो इस तरीके से डीपीपी गायब हो जाएगी। तो इससे अच्छा है कि हम आप लोगों के लिए एक छोटा सा फ्री कोर्स बना दें। तो हमने ऐप के ऊपर एक फ्री कोर्स बनाया DPP Course के नाम से, free DPP Course. उसका शुल्क जो है वो एक रुपया रहेगा, क्योंकि ऐप के अंदर मिनिमम एक रुपये के बिना कोर्स बनता नहीं है। तो माफ़ करिएगा उस एक रुपये के लिए आपके।
तो उसमें हम वहाँ पे सारे के सारे डीपीपी कंटिन्यू अपलोड करते रहेंगे। प्लस उसमें जो और भी अच्छी फ़ायदा ये है कि आप उस कोर्स में जब इनरोल होंगे तो आपको कुछ टेस्ट भी फ्री मिल जाएंगे, कुछ फ्री टेस्ट भी मिल जाएंगे, ताकि जब आप डीपीपी से ट्राई करेंगे तो आप टेस्ट दे के देखना चाहें, अपनी परफॉर्मेंस चेक करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। तो एक DPP Course हमने वहाँ बना दिया है एक रुपये का, एक रुपया मिनिमम है उसका, क्योंकि है ना मजबूरी है हमारी, माफ़ करिएगा उसके लिए पहले ही कह चुका हूँ मैं आपसे कि एक रुपया हमारा मजबूरी है, क्योंकि कोर्स बनाने के लिए उसमें कुछ वैल्यू सेट करनी पड़ती है, तो एक रुपये से वो कोर्स शुरू हुआ है। तो आप एक रुपये कोर्स है, वहाँ पे आपको अच्छी बात यह कि आपकी सारी पीडीएफ जो है वो वहाँ मिल जाएगी और जब चाहे आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जब चाहे वहाँ डाउनलोड कर सकते हैं। एक फ़ायदा ये होगा, एक फ़ायदा ये होगा जैसे ही वहाँ पे जब ऐप में आप जाते हैं और कोर्स में इनरोल होते हैं तो उसका ऑटोमेटिक एक ग्रुप बन जाता है, एक ओपन ग्रुप बन जाता है जिसमें बाकी स्टूडेंट जो आपके साथ वाले हैं वो भी वहाँ होते हैं, तो वहाँ पे भी आप डिस्कस कर सकते हैं, चीज़ें बातचीत कर सकते हैं, किसी भी चीज़ के बारे में राय मशवरा आप वहाँ पे कर सकते हैं। तो एक फ़ायदा आपको ये मिल जाएगा, आप अपने क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस कर सकते हैं, अपनी चीज़ों के बारे में डिस्कस कर सकते हैं, वो फ़ायदा आपको और मिल जाएगा। दूसरा, ऐप से रहेंगे तो ऐप से आप भी हमसे डायरेक्ट जुड़े रहेंगे, तो कोई भी समस्या आपकी कोई प्रॉब्लम होगी तो हम जल्दी से उसके ऊपर बात कर सकेंगे, उसको ठीक कर पाएंगे। तो ये आपका दूसरा तरीका है। आपको जो भी तरीका ठीक लगे आप दोनों तरीकों से जा सकते हैं या दोनों ही तरीकों से जा सकते हैं, आपकी मर्जी है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से कंटिन्यू आपका रहने वाला है और लगातार चार महीने चलने वाला है। रिपीट कर दूं, सारे टॉपिक कवर होंगे, सारे, कोई भी टॉपिक आपका सिलेबस का नहीं बचेगा। किसी की चार डीपीपी आएगी, किसी की तीन डीपीपी, छोटा टॉपिक की कम डीपीपी आएगी, बड़े टॉपिक की ज़्यादा डीपीपी आएगी। लेकिन डीपीपी का उद्देश्य सिर्फ ये है कि उस गैप को फिल करना, ना आपको ऐसे क्वेश्चन देना जो बहुत ईजी है, ना ऐसे क्वेश्चन देना जो बहुत टफ है, वो देना जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं या जिस तरीके के क्वेश्चन पेपर में बनाए जाते हैं उसके आधार पर आपको डीपीपी पहुंचाना और लगातार पूरे कोर्स की डीपीपी आप तक पहुंचाना, ये इनका मकसद रहेगा। तो उम्मीद करता हूं इसका आपको बहुत फायदा होगा और इस चीज़ को ज़रूर बाकी अपने दोस्तों के फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करिएगा और इसको और सफल बनाइएगा, ताकि हमें भी एक शक्ति मिले, एक हिम्मत मिले, एक जोश मिले कि हम जो कर रहे हैं आप लोगों के लिए उसकी आप सराहना कर रहे हैं, आप उसको पसंद कर रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है। तो देखिए कंटिन्यू कल से एक तारीख है, एक अगस्त से कल ये लगातार शुरू हो जाएगा और इसको देखिएगा, आनंद लीजिएगा और इससे जितना फ़ायदा आपको मिल सकता है उतना फ़ायदा आपसे लेने की कोशिश करिएगा। साथ ही साथ कुछ जानकारियाँ और जोड़ देता हूँ मैं इसमें। हमारे नए कोर्सेज अब लॉन्च हो रहे हैं, अभी तक हमारे दो बार कोर्सेज हो चुके हैं। हाँ जी, दो बार हमारे आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के कोर्स दो बार हो चुके हैं। अब तीसरी बार हमारा कोर्स शुरू हो रहा है, थर्ड टाइम हमारा कोर्स शुरू हो रहा है और पहले वाले दो कोर्स रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल है और तीसरा लाइव कोर्स अब पंद्रह अगस्त से शुरू हो जाएगा। तो अगर आप इनरोल होना चाहें तो आप कोर्स में इनरोल हो सकते हैं, सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड के दोनों ही कोर्स में ढेर सारे कोर्सेज हैं। इनके बारे में मैं अलग से आपको एक वीडियो बना के सारी डिटेल दे दूंगा हमारे कि कौन कौन से हमारे कोर्स हैं जो अभी स्टार्ट हो रहे हैं। ये थर्ड टाइम कोर्स है, दो टाइम कोर्स रिकॉर्डेड फॉर्म में है और तीसरी टाइम लाइव कोर्स स्टार्ट होगा। तो ये कोर्स स्टार्ट हो रहे हैं और ये सारी जानकारी है जिसमें मैं और डिटेल से आपको बताता रहूंगा। और अगर आपको अभी कुछ जानना हो इनके बारे में तो कॉन्टैक्ट नंबर मैंने दिए हुए हैं, उन पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। चलिए, शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।